दोस्तों banjaran movie का एक सीन यहाँ से लिया गया था, जो कि rishi kapoor जी यहाँ से चढ़ते हैं, वो सीढ़ियाँ मैं आपको कंप्लीट अभी बताऊंगा। हेलो फ्रेंड्स, आदाब, सत श्री अकाल, जय श्री राम। दोस्तों आज मैं आ गया हूँ ऐसे shooting location पे। आपको मैं बता दूँ, यहाँ एक मूवी शूटिंग हुई थी बंजारन, जो कि rishi kapoor साहब की मूवी थी। rishi kapoor सर की ये मूवी थी बंजारन। rishi kapoor सर अब हमारे साथ में नहीं है, लेकिन कुछ उनकी यादें जुड़ी हुई है, जो इस मिट्टी से जुड़ी हुई है। यहाँ पे उनकी फिल्म बंजारन आई थी, वो यहाँ शूट हुई थी। तो उसके कुछ सीन हैं जो यहाँ से लिए गए हैं, वो आपको मैं एक एक करके सीन दिखाऊंगा banjaran movie के। तो वीडियो पर कंटिन्यू बने रहे। वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, comment कीजिए, शेयर कीजिए और जो भी चैनल पर नए हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो मैं अभी आपको लेके चलता हूँ banjaran movie की जहाँ शूटिंग हुई थी, वो एक एक पार्ट करके मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे बंजारन, इतिहास, ऐलान जंग मूवी और काफ़ी मूवी, पाँच छः मूवीज है जो यहाँ पे शूट हुई थी, वो एक एक करके मैं आपको सीन दिखाऊंगा। तो वीडियो पर कंटिन्यू बने रहे।
दोस्तों फिल्म में एक सीन यहाँ से दिखा गया है, ये पुरानी धर्मशाला दिखाई गई है और आप देख सकते हैं ये जो नई धर्मशाला बनी है ये पहले नहीं बनी थी, अब बनी है। और इस जो मूवी में दिखाई गई है पुरानी धर्मशाला दिखाई गई है। और आप ये जो व्हाइट कलर की ये धर्मशाला देख रहे हैं, यहाँ पे पहले पीले कलर की थी और यहाँ पे लंगर बीड़ी लिखा हुआ था, जो आप देख पा रहे होंगे। ये व्हाइट कलर की आपको जो दिख रही है स्क्रीनशॉट पर आप मैच कर सकते हैं। और ऊपर टिन लगाए हुए हैं, जो कि पहले टिन नहीं लगाए हुए थे, देख सकते हैं। और यहाँ आप स्क्रीनशॉट में मैच कर सकते हैं, ये जो पुराना नीम का पेड़ आपको स्क्रीनशॉट में दिखाई दे रहा है, वो आज भी नीम का पेड़ यहाँ पे मौजूद है। आप नीम का पेड़ को देख सकते हैं और वो सीढ़ी आप मैच कर सकते हैं और ये रेलिंग बाद में लगाई गई है। फिल्म का ये स्टार्टिंग पार्ट था जब rishi kapoor जी शहर से पढ़ाई करके और गांव की तरफ लौटते हैं, तब उनका ड्राइवर होता है तो यहाँ गाड़ी खड़ी करता है और तब rishi kapoor जी बोलते हैं कि ड्राइवर तुमने गाड़ी यहाँ क्यों खड़ी की। तब ड्राइवर ने बोला कि यहाँ पे एक सिद्ध महान पुरुष रहते हैं, उनके आशीर्वाद से हर मनोकामनाएं पूर्ण होती है। तब rishi kapoor जी उन ड्राइवर की बात सुनते हुए यहाँ से चलते हुए, इन सीढ़ियों से चलते हुए उन महान पुरुष तक जाते हैं। आपको एक एक सीन दिखाने वाला हूं मैं, तो वीडियो पर कंटिन्यू बने रहें। तो इन सीढ़ियों से चढ़ते हुए rishi kapoor जी वहां तक पहुंचते हैं और स्क्रीनशॉट पर आप मैच कर सकते हैं। ये धर्मशाला ऊपर आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट पर मैच कर सकते हैं। धर्मशाला है, वो सीढ़ियाँ है जो कि आप स्क्रीनशॉट पर अच्छे से मैच कर पा रहे होंगे। तो यहाँ से होते rishi kapoor जी पहुँचते हैं और आप वीडियो पर कंटिन्यू बने रहे। वीडियो को लाइक कर दीजिए, comment कीजिए और जो भी नए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।
दोस्तों banjaran movie का एक सीन यहाँ से लिया गया था, जो कि rishi kapoor जी यहाँ से चढ़ते हैं, वो सीढ़ियाँ मैं आपको कंप्लीट अभी बताऊंगा। और एक मैं आप पीछे देख सकते हैं, यहाँ से rishi kapoor जी उतरते हैं गाड़ी से, वो वाला सीन यहाँ से नीचे से यहाँ से लिया गया है, जो मैं आपको अभी फ्रंट कैमरे से बताऊंगा।
फिल्म का एक सीन यहाँ से लिया गया है जब rishi kapoor जी गाड़ी रुकती है, वो आप सामने देख पा रहे होंगे। ये सामने जो घर बना हुआ है वो भी आप देख पा रहे होंगे और साइड में ये जो पुरानी धर्मशाला है वो आपको आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पे rishi kapoor जी गाड़ी रुकती है और इसमें फिर वो मंदिर की ओर जाते हैं। जब ड्राइवर बोलता है यहाँ पे सिद्ध पुरुष है, वहाँ की मनोकामनाएं पूर्ण होती है, जो मांगते हैं जो पूरी इच्छा पूर्ण होती है, तब rishi kapoor जी भी यहाँ पे सीढ़ियाँ चढ़ के इस मंदिर की ओर जाते हैं, जो कि मैं आपको अभी एक एक करके वो सारे सीन दिखाने वाला हूँ। कंटिन्यू वीडियो बने रहे। यहाँ सामने आप देख सकते हैं rishi kapoor जी यहाँ पे इस मंदिर को देखते हुए यहाँ से गाड़ी खड़ी करके इस मंदिर में देखते हुए यहाँ से आते हैं। और ये पुरानी धर्मशाला है जो कि आप इनको स्क्रीनशॉट पीछे दिखाई थी मैंने, आप देख सकते हैं यहाँ गाड़ी खड़ी थी सामने की तरफ, यहाँ सामने की तरफ गाड़ी खड़ी थी और यहाँ से rishi kapoor इस सीढ़ियों से चढ़ते चढ़ते आए थे, जो कि एक सीन यहाँ से फिल्माया गया। और ये नीम का पेड़ है वो पुराना जो आज भी मौजूद है। यहाँ से एक सीन लिया गया था जो कि आप देख सकते हैं, वो गुम्बद आप मैच कर सकते हैं। और यहाँ पे जो सामने पीली दीवार है जो आप मैच कर सकते हैं, विंडो मैच कर सकते हैं। और ये इधर नीम का पेड़ था एक, जो मैं आपको यहाँ से दिखा रहा हूँ, नीम का पेड़ पीछे रह गया, वो मैंने अभी आपको बताया था। तो एक सीन यहाँ से लिया गया है जो कि rishi kapoor जी चढ़ते हुए इस मंदिर की ओर जाते हैं, तो एक सीन यहाँ से लिया गया है। आप साफ देख सकते हैं, ये गुम्बद आपको दिखाई दे रहा होगा, ये गुम्बद है यहाँ पे आप देख सकते हैं। और ये पीले कलर की दीवार मैच कर सकते हैं। तो एक यहाँ से आप सीन देख सकते हैं, पूरा साफ यहाँ से दर्शाया गया है। यहाँ से चढ़ते हुए rishi kapoor जी जाते हैं और गुम्बद आप यहाँ से स्क्रीनशॉट में मैच कर सकते हैं। और वो नीम का पेड़ आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा, ये नीम का पेड़ भी आप स्क्रीनशॉट से मैच कर सकते हैं। तो एक सीन यहाँ से दर्शाया गया था। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ये सीढ़ियाँ यहाँ पे, ये नीम का पेड़ आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। और ये जो साइड में लंगर बीड़ी जो लिखा हुआ है वो धर्मशाला साइड में है और ये पुरानी धर्मशाला आप देख पा रहे होंगे। तो यहाँ से फिर वो ड्राइवर वगैरह उतर के आते हैं, rishi kapoor जी आते हैं जो इन सीढ़ियों से उतर के आते हैं, वो जो आप देख सकते हैं इन सीढ़ियों से ड्राइवर आते हैं और उतर के आते हैं rishi kapoor जी के साथ में, और फिर वो गाड़ी में बैठ के जाते हैं। तो एक सीन पूरा यहाँ से दिखाया गया है जो कि आप स्क्रीनशॉट से मैच करा सकते हैं, सीढ़ियाँ मैच करा सकते हैं, जो कि आप स्क्रीनशॉट से देख पा रहे होंगे। दोस्तों एक सीन यहाँ से ले गया है, एक ये कुआँ दिखाया गया है इस फिल्म में, जो कि ये कुआँ में आप स्क्रीनशॉट में मैच कर सकते हैं। ये, ये कुआँ भी दिखाया गया था, आप देख सकते हैं स्क्रीनशॉट में, और आप स्क्रीनशॉट से मैच कर सकते हैं। ये पुरानी जो धर्मशाला है वो आप देख सकते हैं, घर है जो टूटा फूटा देख सकते हैं। एक सीन यहाँ से दिखाया गया है जो कि आप ये देख सकते हैं, मीणा समाज की ये एक धर्मशाला है जो चाकसू में स्थित है। एक सीन यहाँ से लिया गया है जो कि आप देख सकते हैं, उनका कैमरा एंगल किस तरफ था ये कंफर्म नहीं है, लेकिन ये धर्मशाला भी दिखाई गई थी और लोगों से यहाँ पूछताछ की तो इन्होंने बताया कि ये धर्मशाला दिखाई गई थी। दोस्तों यहाँ एक मंदिर है चाकसू माता का, शीतला माता का मंदिर, जो कि बहुत ही प्राचीन मंदिर है और 800 साल पुराना मंदिर है, जो कि माधो सिंह जी ने अपने जो बेटे की जो चमत्कार मुराद पूरी हुई थी, चेचक हुआ था, वो उनका ठीक हुआ था, तभी इस मंदिर का निर्माण करवाया था, जो कि आप सामने देख सकते हैं। यहाँ पे लाखों की संख्या में लोग आते हैं और माता से मन्नत मांगते हैं, जो भी आपको मंदिर में अभी आपको मैं दर्शन भी कराऊंगा। और इस जगह पे जहाँ मैं खड़ा हूँ, यहाँ ये चाकसू स्थली है और ये जयपुर से चालीस किलोमीटर, पच्चीस से चालीस, तीस किलोमीटर की दूरी पर है ये। और यहाँ पे आप आइए और दर्शन कीजिए। और बहुत काफ़ी जगह यहाँ पे काफ़ी मूवी की शूटिंग हो चुकी है और मैंने आपको सारी वीडियो के यहाँ जो मूवी की शूटिंग हुई थी, ऐलान जंग, इतिहास, बंजारन, ये सारी आपको मैंने वीडियो है जो मैं डिस्क्रिप्शन में उनकी लिंक डाल दूँगा, आप एक बार वीडियो ज़रूर देखिए। जो मैंने वीडियो अभी यहाँ पे जितनी भी मूवी की शूटिंग हुई थी उनके सारी मैं लिंक है जो मैं अभी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप एक एक करके सारी वीडियो देख सकते हैं। ऐलान जंग की शूटिंग हुई थी वो, और धर्मकांटा, इतिहास, इन सब की मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, तो आप वहाँ जाके एक बार ये ज़रूर देखिए। तो यहाँ पे काफ़ी मूवी की शूटिंग हो चुकी है और आप यहाँ पे दर्शन कर पा रहे होंगे शीतला माता के, जो कि आप देख सकते हैं बहुत ही प्राचीन मंदिर है और माधो सिंह जी ने इस मंदिर का निर्माण करवाया था, जो कि आप देख पा रहे होंगे। आप दर्शन कर लीजिए, लाइव आपको दर्शन करवा रहा हूँ।
ये शीतला माता का मंदिर है, यहाँ पे चेचक रोग का निवारण होता है। हाल ही में गायों की एक बीमारी थी, लंपी बीमारी, उस बीमारी में माता का चमत्कार रहा है। यहाँ पे रिकॉर्ड रहा है कि एक भी गाय की मृत्यु नहीं हुई थी यहाँ पे। दोस्तों हाँ, यहाँ पे एक भी गाय की मृत्यु नहीं हुई थी। माता का इतना चमत्कार रहा, गाय सब जगह गायों की, गायों ने दम तोड़ा था, लेकिन यहाँ पे एक भी गाय का रिकॉर्ड नहीं मरी।
तो दोस्तों मैंने यहाँ पे banjaran movie ki shooting का लोकेशन जो भी यहाँ पे सीन हुए थे वो एक एक करके मैंने आपको बता दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। और जो भी इस चैनल पर नए हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आगे भी मैं ऐसी ही अच्छी अच्छी लोकेशन की वीडियो लाता रहूँ। और अब मुझे इजाज़त दीजिए, फिर से मिलता हूँ मैं आपको एक नई वीडियो के साथ में, एक नई जगह के साथ में। Thank you so much. जय माता दी, जय हिंद।